नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, history लेक्चरर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन की, यानी speculative philosophy of history की, जो कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक है upcoming assistant professor exam Rajasthan में जो होने वाला है। हालांकि वो आगे खिसक गया है, लेकिन जून जुलाई तक होने की संभावना है, तो उसकी हमें पहले से तैयारी कर लेनी चाहिए। इसके अलावा मैं परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन के जो प्रमुख दार्शनिक इतिहासकार हैं उनके बारे में बातचीत करेंगे। शुरुआत में मैंने सिर्फ विको और हर्डर को लिया है। नेक्स्ट जो वीडियो आएंगे उसमें मैं इब्न खालदून या हीगल हैं उनके बारे में भी बात करूंगा, और भी जो आपके सिलेबस में जो भी दिया गया है उसके सब के बारे में बातचीत करेंगे। आज सिर्फ इतना ही बात करेंगे कि परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन क्या है, विको और हर्डर की परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन के संबंध में कुछ जो बातें हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन किसे कहते हैं? ऐतिहासिक तथ्यों के आधार पर अज्ञात तथ्यों का अनुमान लगाकर उसे भी प्रस्तुत किया जाना परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन कहलाता है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, परिकल्पनात्मक यानी स्पेकुलेट करना है, आपको अनुमान लगाना है। जो तथ्य सीधे स्पष्ट रूप से उल्लेखित नहीं है उनका अनुमान लगाकर इतिहास की रचना करनी है, तो वो परिकल्पनात्मक होना। तो ऐतिहासिक तथ्यों के आधार पर वो तथ्य जो जानकारी में नहीं है, अज्ञात हैं, उन तथ्यों का भी अनुमान लगाकर प्रस्तुत किया जाना परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन कहलाता है। जैसा कि मैंने पिछले analytical philosophy of history वाले वीडियो में बताया था कि परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन का स्वरूप प्राचीनतम है, जबकि विश्लेषणात्मक इतिहास दर्शन का स्वरूप आधुनिक है, यानी ये वैज्ञानिक युग की देन है जिसकी हमने पिछले वीडियो में बात की थी। परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन का उद्भव प्लेटो और अरस्तु से माना जाता है। परिकल्पनात्मक इतिहास का अभिप्राय ऐतिहासिक घटनाओं के परिप्रेक्ष्य में इतिहास का विशेष अर्थ तथा लक्ष्य ढूंढना है। यदि इतिहास का कोई विशेष अर्थ या लक्ष्य है या इतिहास की कोई अपनी गति, स्वर या लक्ष्य है, तो उसे प्रकाश में लाना इतिहासकार का काम है। अब ये अपनी गति, स्वर या लक्ष्य है, ये क्या बात है, अभी हम समझने का प्रयास करेंगे। जैसे इसी में अगले हमने लिखा है कि ये जो इतिहास की कुछ बातें ऐसी होती हैं, इतिहास की गति इस प्रकार से चलती है कि हर बात में मानवीय हस्तक्षेप अनिवार्य नहीं होता। कुछ घटनाएं मानव के द्वारा नियंत्रित नहीं हो पाती, उनकी अपनी गति होती है, अपना स्वर होता है और वो निश्चित रूप से घटित होती हैं। इसके संबंध में मैंने पिछले वीडियो में आपको इब्न खालदून की कुछ बातें बताई थी। इन इतिहासकारों ने इतिहास की परियोजना को मानव समाज के समक्ष प्रस्तुत किया है। इसका अभिप्राय यह है कि इतिहास में अंतर्निहित परियोजना, लक्ष्य तथा विशेष अर्थ होता है। इनका मानना था कि ऐतिहासिक घटनाएं इन्हीं के द्वारा नियंत्रित होती हैं, इसलिए इन परियोजनाओं और लक्ष्यों को मानवीय प्रयास भी रोक नहीं सकते। इसके संबंध में मैं आपको उदाहरण दूंगा। जैसे इतिहास की धार्मिक अवधारणाएं हैं और इसमें हम भारतीय अवधारणा की ही बात करें तो जैसे आपने सनातन परंपरा में देखा है कि जो हिंदुओं की परंपरा है उसमें आपने देखा है कि चार कृत, त्रेता, चार युग बताए गए हैं, कृत, त्रेता, द्वापर और कलयुग।
यानी ये तय है क्रम कि कृत के बाद में त्रेता आएगा, द्वापर आएगा, कलयुग आएगा, उसके बाद में कृत आएगा। तो ये इसी प्रकार यूनानी धार्मिक अवधारणाएं हैं, वो भी चक्रात्मक हैं। तो भारतीय और यूनानी अवधारणाएं चक्रात्मक हैं, यानी इतिहास की ये ये इसको बात को सिद्ध करती हैं कि इतिहास चक्रात्मक है और ऐतिहासिक घटनाएं हमेशा मनुष्य के द्वारा नियंत्रित नहीं होती और कुछ ऐसा अपना इनका गति और स्वर और लक्ष्य है जो निश्चित रूप से घटित होता है। तो ये भारतीय और यूनानी धार्मिक अवधारणाएं हैं जो कि चक्रात्मक मानी गई हैं। जैसे सुख के बाद दुख, दुख के बाद सुख, दिन के बाद रात, रात के बाद दिन, ये जो युग चक्रवादी वाक्य है वो इससे संबंधित है। जैसे भारतीय अवधारणा का और आपको मैं उल्लेख करूं तो जैसा कि आपने ये भी सुना होगा कि हम माइथोलॉजी में पढ़ते हैं कि ईश्वर का अवतार है वो बार बार पृथ्वी पर जन्म लेता है, जब जब जो दुख है मनुष्य के वो बढ़ जाते हैं, उनका अंत करने के लिए, पापियों का नाश करने के लिए। वो एक श्लोक सा भी आता था, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, है ना, उसमें संभवामी युगे युगे, ऐसा इस पर पूरा मुझे याद नहीं है। तो वो अवधारणा यही कहती है कि ये जो speculative philosophy of history है इससे संबंधित है वो अवधारणा कि ऐतिहासिक घटनाएं हमेशा मनुष्य द्वारा नियंत्रित नहीं होती हैं। इतिहास का अपनी एक परियोजना, लक्ष्य और विशेष अर्थ होता है जो स्वयं घटित होता है, उसमें मनुष्य का अधिक योगदान नहीं होता है। इसी प्रकार ईसाई और इस्लामी जो अवधारणाएं हैं उसमें भी ईश्वरीय इच्छा को ऐतिहासिक घटनाओं में मान्यता प्रदान की है कि कुछ घटनाएं हैं या अधिकांश घटनाएं हैं वो पहले से तय होती हैं और खुद जैसे आप पढ़ते हैं ना, खुदा जो करता है, ईश्वर जो करता है वही होगा, मनुष्य तो एकमात्र आप कह सकते हैं पार्ट अदा कर रहे हैं। तो इस प्रकार की बातें हम पढ़ते रहते हैं। <clears throat> तो ये परिकला-, परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन से संबंधित है। तो इतिहास की धार्मिक अवधारणाएं इस विचारधारा की पुष्टि करती हैं। कौन सी अवधारणा की? परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन की। सभी धर्मों की अवधारणाएं पृथक पृथक देखने से यह स्पष्ट प्रमाणित होता है कि इतिहास की अपनी गति, स्वर और परियोजना होती है जो मानवीय क्रियाकलापों को नियंत्रित करती है और परिकल्पनात्मक इतिहास दार्शनिक इन्हीं गूढ़ रहस्यों को समझने का प्रयास करते हैं। ऐसे दार्शनिकों में मुख्य नाम आते हैं Ibn Khaldun, Vico, Kant, Herder, Hegel, Marx इत्यादि के। तो इब्न खालदून का अपने आप में अलग से वीडियो बनाया जा सकता है, बहुत बड़ी शख्सियत है, उनके विचारों को समझने के लिए हमें काफ़ी समय चाहिए, तो मैं इब्न खालदून के लिए अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। इसीलिए मैं इसमें विको और हर्डर को लिया है मैंने शुरुआत में, और फिर आगे आने वाले टॉपिक्स में जो अगले वीडियो बनाऊंगा उनमें मैंने दूसरे इतिहासकारों के जो ऐतिहासिक दार्शनिक हैं इनकी चर्चा हम करेंगे। अब बात करते हैं विको की। Giambattista विको इटालियन थे ये, और इनका जन्म नेपल्स में होता है। नेपल्स, सिसली, आपने इटली का एकीकरण पढ़ा होगा विश्व इतिहास में, उसमें भी आता है नेपल्स में, और 1668 में इनका जन्म होता है। मैंने नीचे इनके जन्म और मृत्यु की तारीख लिखी है। और एक गरीब पुस्तक विक्रेता के घर इनका जन्म होता है और गरीबी में इनका दिन गुजरता है। बहुत सारे विद्यालय ये बदलते हैं, वो उस प्रकार की उनके जीवन की बातें महत्वपूर्ण नहीं है, इसलिए मैं उनकी चर्चा नहीं करूंगा। बात करते हैं कि इन्होंने कार्टेशियनवाद का विरोध किया। कार्टेशियनवाद का विरोध करते हुए इन्होंने एक अपना नई थ्योरी दी और एक उनकी पुस्तक आई साइंजा नोवा। जैसे आपको हिंदी वाली आपकी जो पुस्तकें हैं उसमें इस प्रकार से लिखा हुआ मिल जाएगा। मैं एक बार इसको मिटा देता हूँ।
पुस्तकों में इस प्रकार से आपको लिखा मिलता है हिंदी में साइंस नोवा, और इसका अर्थ होता है the new science, the new science. ये किसकी कृति है? विको की। अब यदि ये जो वेरम फैक्टम मैंने लिख रखा है या वेरम इप्सम फैक्टम, ये क्या है? एक लाइन में आप समझ सकते हैं कि विको की थ्योरी क्या है, सिर्फ एक लाइन में। और वो लाइन मैं देखिए यहां पर अभी लिख रहा हूं कि विको की थ्योरी को आप सिर्फ एक लाइन में समझ सकते हैं। इंग्लिश में लिखूंगा आप सभी समझ जाएंगे। We can only understand, we can only understand what we can make. ये एक लाइन इनके विचार दर्शन को समझने के लिए पर्याप्त है। ये इनकी एक प्रसिद्ध लाइन है, we can only understand what we can make. यानी कहने का मतलब यह है कि मनुष्य उन्हीं चीजों को समझ सकता है जो उसके द्वारा बनाई गई हैं, जो उसके खुद के द्वारा निर्मित नहीं है, उन चीजों को समझने में मनुष्य को परेशानी होगी और वो चीजें पूरी तरह कभी भी मनुष्य नहीं समझ पाएगा। जैसे मैं इसको और विस्तार से बताने का प्रयास करूं, उनका कहना था कि मनुष्य उसी चीज को, उन्हीं बातों को समझ सकता है जिसका उसने निर्माण किया है। यानी असेंबल और डिसअसेंबल मनुष्य कर सकता है। जिस चीज को उसने असेंबल किया है उसको वो डिसअसेंबल भी कर सकता है। लेकिन प्रकृति के संबंध में उसने कहा कि प्रकृति मनुष्य निर्मित नहीं है, यानी इसका निर्माण मनुष्य ने नहीं किया है, इसलिए हम उसके बारे में विचार तो कर सकते हैं लेकिन पूरी तरह से प्रकृति को कभी भी समझ नहीं सकते, क्योंकि प्रकृति का निर्माण मनुष्य ने नहीं, ईश्वर ने किया है। जबकि जो बातें मनुष्य के द्वारा या जो चीजें या जो व्यवस्थाएं मनुष्य की खुद की निर्मित है, मनुष्य उनका पुनर्निर्माण कर सकता है, उनको समझ सकता है। तो इतिहास के संबंध में भी उसकी यही थ्योरी थी कि इतिहास का ज्ञान प्रकृति के ज्ञान से भिन्न है। इतिहास में जो भी वस्तुस्थितियां हुई हैं, जो भी वस्तुएं निर्माण हुई हैं, सामाजिक संस्थाएं बनी हैं, जो भी घटित हुआ है, वो मनुष्य के खुद के निर्माण है, वो मनुष्य ने खुद ने किया है, तो उसको समझा जा सकता है। मनुष्य उसको बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ सकता है, प्रकृति को भले ही मनुष्य न समझ पाए। ये जो सिद्धांत है इसका, इसको कहते हैं वेरम फैक्टम। एकदम आसान है कि जो चीज मनुष्य ने बनाई है उस चीज को मनुष्य समझ सकता है, जो चीज मनुष्य ने नहीं बनाई है उसको वो पूरी तरह से नहीं समझ सकता। ये थ्योरी है विको की। वैसे तो इसकी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मैं यहाँ पर जो speculative philosophy of history है इस टॉपिक में मैं विको की, हर्डर की ज़्यादा बातें नहीं करूंगा, सिर्फ उतनी ही बातें करूंगा कि इनकी थ्योरी आपको थोड़ी-थोड़ी समझ में आ जाए और जब आप पुस्तक को पढ़ें तो आपको ऐसा नहीं लगे कि आप क्या पढ़ रहे हैं या आपको समझ में नहीं आए। हालांकि मैं भी कोई इस मामले में विद्वान नहीं हूं, मैंने भी अभी Itihas darshan पढ़ा है, मैंने कभी पहले Itihas darshan नहीं पढ़ा, लेकिन बार-बार कई बार कमेंट आ जाते हैं तो मैंने सोचा चलो ट्राई करते हैं, आप लोगों को पसंद आएगा तो बना देंगे, नहीं पसंद आएगा तो बंद कर देंगे। तो आप जरूर बताना, कमेंट करना, लाइक और कमेंट आप जरूर करना, और कमेंट करके ये भी बताना कि क्या आपको समझ आ रहा है या मैं यूं ही अपना समय वेस्ट कर रहा हूं, आप जरूर बताना। आपको समझ आता है तो कुछ और टॉपिक्स बना दूंगा, नहीं समझ आएगा तो इसको बंद कर देंगे, अपनी वही प्राचीन, आधुनिक और मध्यकालीन इतिहास पढ़ लेंगे। अब इसके बाद में बात करते हैं हर्डर की।
Johann gottfried von Herder, ये जर्मन थे और वो जो आपने पहले पढ़े वो इटालियन थे। जर्मनी के दार्शनिक हर्डर, 1744 में जन्म हुआ, 1803 में इनकी मृत्यु हुई। जर्मनी में मुख्य रूप से रोमांटिसिज्म के अग्रदूत हर्डर को माना जाता है। रोमांटिसिज्म जिसमें हिंदी में आपने नाम सुना होगा स्वच्छंदतावाद, जर्मनी में स्वच्छंदतावाद रोमांटिसिज्म का अग्रदूत हर्डर को माना जाता है। हर्डर की विशेष बातें क्या हैं, पहले मैं नीचे से शुरुआत करता हूं। हर्डर अनुभव को तर्क से ऊपर रखता है, यानी जैसे इनकी ये पुस्तक है yet another philosophy of history, या इस पुस्तक का कई बार मैंने नाम ये भी देखा है कि one more philosophy of history, one more philosophy of history ये भी लिखा हुआ आता है। इस पुस्तक में इन्होंने तर्कवाद का विरोध किया है इतिहास लेखन में, कि इतिहास लेखन में पूर्णतः आप तर्कवाद की पालना नहीं कर सकते हैं। और इसी विचारधारा को आगे बढ़ाते हुए उनकी एक दूसरी रचना जो कि महान रचना मानी जाती है, the ideas for the philosophy of the history of mankind, ये इनकी एक प्रसिद्ध रचना है जो उनकी पहली रचना की इतिहास लेखन में तर्कवाद का जो वो विरोध करते हैं उसी को आगे बढ़ाती है। ये जो दूसरी पुस्तक है इनकी, ये चार भागों में बटी हुई है। The ideas for the philosophy of the history of mankind चार भागों में बटी है। और कॉलिंगवुड ने इस पुस्तक के संदर्भ में कहा था कि अपने युग की, यानी 18वीं शताब्दी की पुस्तक है, तो अपने युग की जन्मदात्री पुस्तक है ये, और इसमें अद्भुत मात्रा में महत्वपूर्ण एवं सारगर्भित विचार हैं। ये कॉलिंगवुड का कथन है इनकी दूसरी पुस्तक जिसके चार पार्ट आए थे उसके संबंध में। तो इस दूसरी पुस्तक में उन्होंने विशेष रूप से ये दिखाने की कोशिश की है कि इतिहास और प्रकृति एक समान नियम तंत्र का पालन करते हैं। जिस प्रकार प्रकृति में कुछ नियम हैं, वैसे ही इतिहास में भी कुछ नियम हैं और उनका पालन इतिहास करता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हर्डर अनुभव को तर्क से ऊपर रखता है। उसके अनुसार मनुष्य ईश्वर की एक महत्वपूर्ण कृति है और पशु पक्षी तथा वनस्पतियों से मनुष्य श्रेष्ठ है, और इसी श्रेष्ठता के कारण, इस श्रेष्ठ, इसकी जो श्रेष्ठता है इसका कारण है उसकी बुद्धि। इसके कारण वो और जो पशु पक्षी और वनस्पति हैं उनसे श्रेष्ठ है। और मनुष्य केवल तर्कशील प्राणी नहीं है, यानी सिर्फ तर्क के आधार पर आप मनुष्य कोई मशीन नहीं है, सिर्फ तर्क के बारे में विचार करें, मनुष्य एक अनुभव करने वाला प्राणी है, वो फील करता है, वो चीज़ों को समझने का प्रयास करता है। तो इतिहासकार को मानव अतीत के अंदर जाकर उसकी वास्तविकता का अनुभव करना चाहिए। सारे फैक्ट्स हो सकता है नहीं मिले हमें इतिहास के, लेकिन इतिहास के जो तथ्य उपलब्ध नहीं हैं उन तथ्यों को, जो तथ्य हमें हमारे पास हैं, इतिहासकार को उपलब्ध होते हैं, उनके बारे में विचार करके और क्या हुआ होगा इसका अनुमान लगाते हुए उसको अनुभव करना चाहिए अतीत के अंदर जाकर। तो इतिहास को समझने के लिए उन्होंने बताया कि अंतर्दृष्टि की वो अपेक्षा करता है इतिहासकारों से कि एक अंतर्दृष्टि इतिहासकार के अंदर होने चाहिए ताकि जो तथ्य प्रकाश में नहीं है उनको प्रकाश में लाने का वो प्रयास कर सके।
तो साथ ही हर्डर कांट के इस विचार से बहुत प्रभावित था, ये बीच में कुछ छूट गया था, कि मानवीय विकास में प्राकृतिक परिस्थितियां अधिक प्रभावी हैं। ये विशेष लाइन है। उसने मानवीय इतिहास की व्याख्या जैसे सौरमंडल के परिप्रेक्ष्य में की है। सौरमंडल के परिप्रेक्ष्य में कैसे कि ब्रह्मांड में मानव का स्थान प्रकृति के संदर्भ में समझने पर उसमें बल दिया है। तो इसकी एक ऐसी थ्योरी है उनको। तो ये जॉन गॉटफ्राइड वॉन हर्डर के बारे में कुछ बातें थी। उनकी दो महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं और कांट के विचार से प्रभावित था कि मानवीय विकास में प्राकृतिक परिस्थितियां अधिक प्रभावी हैं। जर्मनी में स्वतंत्रतावाद का यह अग्रदूत था। हर्डर अनुभव को तर्क से ऊपर रखता है, किस प्रकार रखता है वो भी मैं हमने बात की। इसकी दूस-, दूसरी पुस्तक है वो चार भागों में बटी हुई, उस पुस्तक में भी वो इसके बारे में बातें करता है। और इसका मानना है कि इतिहास और प्रकृति एक समान नियम तंत्र का पालन करते हैं। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको विशेष तौर से याद रखनी है और इनके बारे में बातें हैं वो जैसे जैसे यदि एग्जाम बहुत ज़्यादा आगे होता है तो मैं धीरे धीरे पढ़ाता रहूँगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन आप कमेंट करके ये जरूर बताना कि आपको वाकई कुछ फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है। यदि आपको समझ नहीं आ रहा है तो मैं नेट जे आर एफ या जो पी जी टी की तैयारी करते हैं उनके लिए आधुनिक भारत का इतिहास या प्राचीन भारत के इतिहास की वीडियो बनाने शुरू करूँगा। धन्यवाद।